हेलो बच्चों, आशा करती हूँ, आप सभी ठीक होंगे और आपने अपना पुराना कार्य भी पूरा कखिया होगा पिछली क्लास में हमने A, A, E और E बनाना सीख लिया है आगे बढ़ने से पहले, आज हम इन चारों अक्षरों को फिर से दोराईएंगे आ, A से अनार, आ, A से आम, इ, E से इमली, इ, E से इ आओ बच्चों, एक बार फिर हम इन अक्षरों की लिखा वर सीखें A के लिए 5 स्टेप्स स्टेप वन, स्टेप टू, स्टेप त्री, स्टेप फोर, स्टेप फाइ बन गया A, A के लिए 6 स्टेप्स स्टेप वन, स्टेप टू, स्टेप त्री, स्टेप फोर, स्टेप फाइए स्टेप 6, बन गया A, A, E, छोटी E, छोटी E के लिए 5 स्टेप्स स्टेप 1, स्टेप 2, स्टेप 3, स्टेप 4, स्टेप 5, बन गयी E E, बड़ी E, बड़ी E के लिए 6 स्टेप्स स्टेप 1, स्टेप 2, स्टेप 3, स्टेप 4, स्टेप 5, स्टेप 6 बन गया E अब आप अपनी हिंदी अक्षर खेल भाग एक में A, A, E, और E का अभ्यास करेंगे इसके लिए किताब के पेज नमबर 15 पर E, बड़ी E, और पेज नमबर 16 पर A, A, E, और E लिखकर पेज को स्वयमी पूरा करेंगे यहाँ है पेज नमबर 17 पर यहाँ भी आप सबसे पहले आज की दिनांग लिखेंगे और आम में रंग दुरेंगे आम, अरे आम से याद आया, अभी तो आम का मौसम चल रहा है और बच्चों को तो आम बहुत अच्छे लगते हैं बच्चों क्या आपको पता है, आम को फलो का राजा भी कहा जाता है इसी बात पर चलो मेरे साथ, आम पर एक कवीता गुन गुनाएं देखो कितना आम रसीला, छिलका इसका पीला पीला, छिलका इसका पीला पीला, लगता कितना ताजा है लगता कितना ताजा है, आम फलो का राजा है आम फलो का राजा है वेरी गुड बच्चों, अब आप इस कवीता का अभ्यास कीजिए Thank you